दोस्तों आप लोगों ने कई बार कमेंट किया हुआ है कि फुल एचडी वेब कैम के बारे में बताईए अच्छली प्राबलम कहां आती है कि आज की रिट में जितने भी सारे नॉर्मल लेप्टॉप आ रहे हैं या फिर जितने भी पूराने लेप्टॉप हैं उन सब के अंदर 720p वाले वेब कैम आते हैं जिस पर वीडियो कॉल बहुत ही वर्ष्ट होती है चाहे आप लाइब स्ट्रीमिंग करना चाहते हैं तो वी वीडियो होती है बहुत ही खराब क्वालिटी आती है अब थोड़े महंगे लेप्टॉप में Full HD आने लग गए हैं लेकिन हमारे पास या फिर आपके पास पूराने अगर लेप्टॉप हैं उसके साथ में वही 720p वाला मिलेगा वो भी actual result आपको नहीं देता है जिसके वज़े से आपकी लाइब स्ट्रीमिंग बहुत ही खराब ह जाती है चाहे गेमिंग्स पे जाना चाते हैं फेसबूक पे जाना चाते हैं इंस्टा पे जाना चाते हैं लेप्टप के माध्यम से जाना चाते हैं तो वहां पर आपको quality नहीं मिल पाती है तो उस condition में या फिर अगर आप desktop यूज कर रहे हैं तो उसके अंदर obviously आपको एक webcam लगाना ही पड़ेगा. या फिर लेप्टप है क्वालिटी चाहिए. तो भी आपको वेब्करिम लगाना ही पड़ेगा. अच्छी क्वालिटी का. तो इस विडियो के अंदिर हम फुल HD वाले वेब्करिम की बात करेंगे. सारे के सारे. और 4K वेब कैम्प के बारे में भी बात करेंगे, समझने के लिए वीडियो के साथ लास्तर बने रहें, पहली बार चैनल पे आ ही गए हैं, तो प्लिच चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस टैप की वीडियोस में हमें सा ले करके आता रहता हूं, और वीडियो को लाइक करें सेर भी कर दिया करें, कमेंट करना ना भूलें कि नेक्ष वीडियो का पोकिश टॉपिक पर चाहिए, क्योंकि ये सारी की सारी वीडियो आप लोगों के कमेंट के रिपलाई में ही होती हैं, आए दोस्तों हम लोग बात करते हैं, सबसे पहला सस्ते में जिनको चाहिए, तो इन लोगों का webcam से या इस टाइप के lenses से बहुत पुराना नाता है इनका import-export बहुत बड़े मात्रा में होता है इसलिए इनका webcam quality में भी अच्छा हो सकता है और price में भी बहुत ही सस्ता हो सकता है इसलिए इस सबसे सस्ता जो अभी ये webcam जो मैं दिखा रहा हूँ आपके सामने Higvision का DSU02 है 1080p webcam है ये और ये जो है without distortion का without noise का जो है noise reduction भी इसके अंदर है plug and play है digital zoom के साथ में आएगा इसकी quality खराब होगी वो एक अलग मैटर है लेकिन बहुत अच्छी quality इसके अंदर मिल सकती है 1080p पर WebEx या फिर Skype बगएर पर अगर आपको जाना है Teams के साथ में PC में लगाना है कैसे भी अगर आपको यूज करना है तो इसको यूज कर सकते हैं सबसे बड़ी बात यह है कि इसका price बहुत ही कम है मात्र 970 रुपे का यह मिल जाता है Full HD का camera जो कि बहुत अच्छा performance आपको निकाल के दे सकता है Hick Vision का विश्वास भी आपको मिल रहा है उसके बाद next की अगर हम बात करें तो वो है Jebronix का जो कि बड़ा ही famous model है Jebronix का Jeb Ultimate Pro यह Full HD यह भी है Full HD में 30 fps पर जो है यह record कर लेता है और 5 megapixel का lens के साथ में यह आता है और mic भी इसके अंदर इन विल्ट होता है auto white balance के साथ में आता है night vision के साथ में आता है और जो night vision के लिए जो LED है इसको manually switch भी दिया हुआ है जिससे आप इसको on off कर सकते हैं इन सारी facilities के साथ में यह काफी सारे आप जो है आधार बगेरे के दुकान पर देख सकते हैं काफी जगे इसको use करते हुए आप देख पाएंगे इसकी quality जितने में है बहुत अच्छी quality आती है फिलहाल full HD के अंदर एक normal में जिनको जेब्रोनिक्स पर भरोसा है वो buy कर सकते हैं लेकिन इसका price जो कि demand इसका ज़्यादे रहता है एक normal है जो कि market में दुकानों पे भी यह normal बिलता है जिसके वज़े से इसकी demand बढ़ गई और जिसके वज़े से इसका price बढ़ गया इसका price 1700 रुपे आज की rate में है जो कि 1500 से 1700 रुपे के बीच में हमेशा वाईरी कर रहा होता है तो एक बार देख लें आप इसको भी लेना चाहे तो ले सकते हैं अन्यता इससे और भी अच्छे-ची quality पर हम लोग आगे बात करने बारे हैं उसके बाद जो है वो है HP का W300 Full HD 30 fps पर यह भी record करेगा और यह भी बहुत ही famous model है और यह dual digital mic के साथ में आता है दोनों तरफ mic लगा हुआ है जिसके वज़े से बीडियो कॉलिंग बहुत अच्छी होती है plug and play सारे के सारे ही यह model है बिल्कुल wide angle यह जो है यह कभर करता है बीडियो कॉलिंग, skype भी बगएर पर zoom की facilities भी इसके चुकि डिजिटल zoom है यह थोड़ा सा देखना पड़ेगा आपको बाकि किसी भी तरीके से आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं जादे बात करने से कोई फायदा नहीं है यह black color का आता है और इसकी price जो है यह 299-2400 रुपे में यह आपको देखने को मिल जाएगा उसके बाद Lenovo का जो दूसरा model है 300 यह भी full HD के अंदर ही है यह भी बहुत ही खुबसूरत model है और इसके अंदर भी जो है stereo microphone के साथ में यह आता है और 2.1 megapixel के camera के साथ में आता है full HD यह record करेगा बहुत अच्छा यह भी हो सकता है आपके लिए और यह भी digital zoom के साथ ही आता है और यह ultra wide 95 lens के साथ में आता है बहुत ही ultra wide यह cover करेगा laptop के बिल्कुल pass में है सामने है तो आपको पूरा cover करने में यह बहुत ही जादे सक्षम है white color का इसका price जो है 2050 रुपे में यह आपको मिल जाएगा यही same चीज जो है black color में भी आपको 2000 रुपे में मिल जाएगा black और white दोनों ही है same configuration है same ही चीज है white लेना है तो white लेजिए black लेना है तो black लेजिए दोनों ही option मिलते हैं दोनों ही full HD के अंदर video को record करेंगे live stream में आप जा सकते हैं उसके बाद हम आ जाते हैं एक बहुत अच्छा camera है इस budget के अंदर बहुत अच्छा point है यह इसको जूम करेंगे तो भी इसकी quality जो है down नहीं होगी क्योंकि इसका जूम है वो optical है यह बहुत बड़ी facilities के अंदर है full HD में wide angle lens के साथ में यह आता ही है बाकि जूम करना चाहे तो जूम कर सकते हैं noise cancellation भी है पाकि इसके उपर cover भी होता है इसके lens को cover करने के लिए ढकन भी आपको मिल जाता है cap मिल जाता है बाकि tripod पर mount करने के लिए भी facilities के अंदर आपको मिल जाती है तो जैसे use करना चाहते हैं वैसे use कर सकते हैं इसका price फिलहाल 3600 है जो कि इस budget के अंदर आने बला कहीं न कहीं बहुत ही बहतरीन ये camera हो सकता है उसके बाद जो हम आ जाते हैं famous camera उपर जो कि आज के रिट में बहुत ही जादे famous है वेब camera ये और बहुत ही जादे चल रहे हैं और ये सारे webcam जो है live stream में gamers वगेरा बहुत ही जादे use करते हैं इसके अंदर एक है Razer Qo X का ये बहुत ही जादे famous है ये gamers बहुत ही जादे जो है use करते हैं अपने live stream के लिए अपने live stream जाने के लिए gaming के दौरान बहुत ही जादे gamers की पसंद है ये बहुत ही जादे लोग ये use करते हैं और सबसे बड़ी खास बात है कि इसकी quality बहुत ही जादे बहुत ही जादे बहुत ही बहुत ही जादे बहुती है और इसके अंदर भी 3X का optical gym मिल जाता है लेकिन 1080p पर 30 fps में रिकौड करेगा और वहीं पर 720p पर 60 fps पर जो ही रिकौड करेगा बहुत ही बहतरीन क्वालिटी के साथ में याता है लेकिन इसका प्राइस 10,390 रुपे यानि कि 10,400 रुपे में है और यह इसी बजट के आसपास में मिलता है 10,000 के आसपास में ही मिलता है यह प्राइस उपर नीचे होते रहते हैं एक बार देख लेंगे क्या प्राइस है जिस वक्ते वीडियो देख रहे हैं बाकी यह बहुत ही फेमस यह कैमरा है उसके साथ में जो है अगला जो है लोजिटेक का आज की रेट में बहुत चलने वाला लोजिटेक का C920 फुल HD वेबकैम 1080p पर रिकॉर्ड करेगा यह लोग आँख वद्द करके इस पर भरोसा करते हैं क्योंकि इसके अंदर optical zoom नहीं है लेकिन फिर भी यह बहुत अच्छा performance देता है बहुत अच्छी quality देता है यह इसको हमने भी use किया हुआ है यह मेरे पास भी है इसके उपर यह इस तरीके से कभर आता है जैसे कि आपे देख पा रहे होंगे नहीं record करना इसको बंद कर देंगे यह हट भी जाता है इस तरीके से यह 920 है C920 यह मैंने बहुत पहले का लिया हुआ है तो color थोड़ा सा इसका अलग है बहुत ही बहतरीम camera है इसका sample भी मैं लगाने की कोशिस करूँगा मेरा लड़का यूज करता है कुछ sample आप लोग देख पाएंगे कि इसका record कैसा होता है recording कैसा output है तो आप video recording में भी आप इसको यूज कर सकते हैं जिनका budget कम है price की अगर हम बात करें कुल्मिला जूला करके तो ये 8,399 अनि की 8,400 रुपे में जो की बहुत अच्छा price है जिस वक्त मैंने लिया हुआ था इसको ये मैंने 12,600 रुपे में लिया हुआ था अपने समय में आज के करीब परीब ढाई-3 सल पहले 12,600 रुपे बहुत महंगा था आज के रिट में 8,400 रुपे बहुत अच्छा price है बिल्कुल आप इसको बाई कर सकते हैं डिल माइक मिलता है बहुत अच्छा sound भी cover करता है इसलिए ये camera लोगों की बहुत बड़ी पसंद है जो पिछला आपने razor देखा वो और ये camera लोग बहुत ज़्यादे बाई करते हुए नजर आ जाएंगे उसके बाद जो है अगर आपको 4K में चाहिए तो उसके लिए अभी फिलहाल एक ही जो की देखा हुआ जिसका result है मेरे पास वो एक ही हो सकता है वो है Logitech का Brio Stream ये Ultra 4K HD वीडियो कॉलिंग के लिए है या और ये Optical Zoom के साथ में ये आता है Noise Concelling भी इसके अंदर है बहुत ही बहतरीन क्वालिटी के साथ में आपको मिल सकता है लेकिन इसका प्राइस 16,600 रुपे दिखा रहा है 15-16,000 रुपे में हमेशा ये वैरी कर रहा होता है सारे ऑपरेटिंग सिस्टम को ये सपोर्ट करेगा Optical Zoom के साथ में 4K का चाहिए तो आपको इसे बाई करना होगा तो इस तरीके से आप किसी भी वेब कैम को अपने बजट के हिसाब से अपने हिसाब से बाई कर सकते हैं तो दोस्ते वीडियो इंफर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेट में ज़रूर बताएं इसी प्रकार कि बहुत सारी वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें के साथ बने रहें क्योंकि मैं श्रक्ती वीडियो समtoi करके आता रहता हो मैं मिलता हूँ नेक्ष्ट किसी और उच्छी इंफर्मेटी वीडियो के साथ में पूरी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धर्ने बात करता हूँ आपका दिन सुखुर